तो फ्रेंड्स आप अच्छे होंगे, देख सकते हैं रेडमी का सिक्स ए है और एम आई अकाउंट लगा हुआ है। हम इसका विदाउट डोंगल बाईपास करने वाले हैं, तो वीडियो में आप बने रहें। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। अब इसको लास्ट तक देखें, इसमें हमारा एम आई अकाउंट लगा हुआ है रेडमी का सिक्स ए, हम इसे बाईपास करने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें फ्रेंड्स, तो आपको समझ में आएगा प्रॉपर। तो इसको जरूर देखें लास्ट तक, इसको बिना डोंगल के हम बाईपास करने वाले हैं फ्रेंड्स, तो लास्ट तक जरूर देखें। तो फ्रेंड जैसा कि आपने देखा, हमने वहाँ पे एक रेडमी का सिक्स ए आपको दिखाया हुआ है। तो आप चैनल में बने रहें, ऐसे ही मैं आपको लास्ट तक करके दिखाऊंगा फ्रेंड्स कि कैसा आपको क्या करना है, सारा प्रोसेस मैं यहाँ पे आपको करके दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लग रहा है फ्रेंड। तो मैं फाइनली आपको यहाँ पे सब प्रॉपर करके यहाँ पे दिखाने वाला हूँ फ्रेंड्स। लास्ट तक आप वीडियो को जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको पता चलेगा। मैं बात करना चाहूँगा, यहाँ पे कोई भी डोंगल मैं यूज़ नहीं करने वाला हूँ। जैसा कि आपने देखा है ये सिक्स ए का फ़ोन मैं यहाँ पे इसको बाईपास करूँगा आपके सामने, जैसा कि आपने प्रैक्टिकल देखा हुआ है। तो यहाँ पे कोई भी डोंगल यूज़ नहीं करेंगे। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें, जिससे हमारे नए नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सारी चीज़ें हम कोई भी डोंगल यूज़ नहीं करेंगे। मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ फ्रेंड जेन्युइन बनाता हूँ। और उसके बाद मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ लाइव प्रूफ के साथ कि क्या ये काम कर रहा है, कि वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है फ्रेंड्स। तो ये काफ़ी टाइम से मेरे पास इसका सोल्यूशन था, तो मैंने सोचा कि इसको मैं दे दूं। और अभी आ, मैं आपके सामने, मेरे पास फ़ोन नहीं था, और फ़ोन जैसे ही आया तो मैंने सोचा कि एक बाईपास का वीडियो आपके सामने M I bypass without dongle, न U M T, M R T, miracle, न कोई क्रेडिट, तो मैं यहाँ पे करने वाला हूँ। तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिए, स्टेप बाय स्टेप देखिए फ्रेंड्स। और उसके बाद जो भी आपको दिक्कत आती है कमेंट करके जरूर बताइए। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। तो वीडियो को स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले हमें एक टूल की जरूरत पड़ेगी जो कि इस, इसके ड्राइवर को बाईपास करती है फ्रेंड्स। तो मैं उस टूल को खोल लेता हूं और उसके बाद मैं यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप करने वाला हूं। देखिए मैंने सिक्स ए का एक फोल्डर बनाया हुआ है जिसमें यहाँ पे एफ आर पी फाइल और सारी चीज़ें यहाँ पे मिल जाएगी। तो अब हम इसके क्या करेंगे, इसकी एम सी टी आप पता है एम टी के का बाईपास टूल है, जो कि इसको हम रन कर लेते हैं, ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद सिंपली ये हमारा भी ओपन हो जाएगा। तो ये हमारा टूल फ्रेंड्स ओपन हो चुका है। और इसको स्टेप बाय स्टेप आप वीडियो को देखिएगा। अगर आपको कहीं पे भी कुछ समझ में नहीं आता है फ्रेंड तो जरूर हमसे पूछेगा कि सर हमें यहाँ पे दिक्कत हो रही है तो हमें करना क्या है। तो स्टेप बाय स्टेप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। मैं कोई भी टूल यूज नहीं कर रहा हूँ, फ्री मतलब बिना डोंगल के। तो चलिए अब हमें यहाँ पे अपना सीपीयू सेलेक्ट कर लेना है। सीपीयू आप ऑटो रख सकते हैं, अगर आपको सीपीयू नहीं पता है तो सीपीयू आप ऑटो रख सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है फ्रेंड, डिवाइस मैनेजर को भी पैरेलल में खोल के रखना है कि हमारा जो पोर्ट बन रहा है कि नहीं बन रहा है, सारी चीजें यहाँ पे आपको पता होना चाहिए। तो मैं डिवाइस मैनेजर को खोल लेता हूँ।
तो ये देखिए साइड में, क्योंकि मैं डिवाइस मैनेजर को भी खोल के रखूंगा जिससे हमें ये पता चलेगा फ्रेंड्स कि हमारे जो ड्राइवर है वो डिटेक्ट हो भी रहा है कि नहीं हो रहा है। तो हमने यहाँ पे इसको साइड में कर देना है और उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे सीधा बाईपास पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे ओके हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब मैं फ्रेंड्स क्या करूँगा, इस फोन को यहाँ पे करना क्या है, अप और डाउन दबा के फ्रेंड आपको कनेक्ट करना है। इस फोन को फ्रेंड अप और डाउन दबा के आपको फोन को कनेक्ट करना है। अप और डाउन, मैंने अप और डाउन दबाया हुआ है। इस फोन को मैं लाइव आपके सामने प्रूव कर रहा हूँ। इस फोन को आपको जैसे ही अप और डाउन दबाएंगे आप फोन को कनेक्ट करना है प्रॉपरली। चलिए अप डाउन, इंसर्ट केबल, देख सकते हैं फोर्ट। अब इसको फोन को प्रॉपर आपको एक जगह रख देना है फ्रेंड्स। ये हमारा अप डाउन से देख सकते हैं हमारा यहाँ पे पोर्ट को स्टेबल कर दिया। ये बेसिकली बाईपास तो कर रहा है और ये पोर्ट को स्टेबल कर दे रहा है। आप यहाँ पे पोर्ट पे आएंगे फ्रेंड्स तो देखेंगे मीडियाटेक यूएसबी पोर्ट हमारा बना चुका है। अब आगे वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा, स्टेप बाय स्टेप वीडियो को देखिएगा, इसलिए मैं यहाँ पे आपको सारी चीजें विद प्रैक्टिकल करके दिखा रहा हूँ। अब क्या करना है, सेकंड स्टेप हमें क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे जाना है। अब इसको टूल खोलना है, एसपी फ्लैश टूल को खोलना है। एसपी फ्लैश टूल को यहाँ पे हम फ्लैश टूल खोलेंगे यहाँ पे। तो ये देखिए मैं यहाँ पे एसपी फ्लैश टूल रखा हुआ है, इसे हम कर देंगे ओके। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड हमारा ये एसपी फ्लैश टूल खुल चुका है। अब हम इसे डीए फाइल देना है और स्कैटर फाइल देना है और ऑथ फाइल देना है। ये सारी चीजें आपको यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप देखिएगा जरूर, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चूज में जाएंगे फ्रेंड तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एम टी के ऑल इन डी ए, यहाँ पे सिक्स ए का डी ए हमने यहाँ पे रखा हुआ है। तो देखिए हमारा यहाँ पे दिखाई भी दे रहा है F R P unlock reset, और यहाँ पे आपको सारी चीजें यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। अब आपको जाना है स्कैटर फाइल चूज पे जाना है और यहाँ पे जहाँ पे हमने रखा हुआ है सिक्स ए, सिक्स ए है हमारा, तो हम यहाँ पे स्कैटर फाइल को भी सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे हमारा सेलेक्ट हो जाएगा तो फ्रेंड उसके बाद हमें क्या करना है, ऑथ फाइल को देना है। ऑथ फाइल को हम देने के लिए जाएंगे टूल में, जहां पे हमारा ये टूल था, टूल में हम जाने के बाद यहाँ पे ऑथ फाइल को सिलेक्ट कर लेंगे। तो ये हमारा कंप्लीटली तीनों टैब फिल हो चुका है। अब उसके बाद हमें क्या करना है फ्रेंड, जाना है यहाँ पे फॉर्मेट में जाना है। फॉर्मेट में जाने के बाद आपको मैनुअली फॉर्मेट फ्लैश करना है, मैनुअली फॉर्मेट फ्लैश करना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं कोड आपसे ले रहा है, तो मैंने यहाँ पे कोड को भी रखा हुआ है फ्रेंड, जैसा कि आप देख सकते हैं। हम बैक जाएंगे और यहाँ पे आप देखिए एफआरपी के लिए, अगर इसमें एफआरपी लगती है तो सेम मेथड आपको यूज करना है। और अगर आपको एफआरपी का वीडियो चाहिए तो आई बटन में मेरा एक बाईपास, जो कि कोई भी डोंगल, वहां पे लैपटॉप भी आपको यूज नहीं होगा, आप चुटकी में इसकी एफआरपी रिमूव कर सकते हैं। तो ये एफआरपी का भी एक ऑप्शन है कि आप एसपी फ्लैश टूल से एफआरपी को रिमूव कर सकते हैं। बट हमें यहाँ पे एम आई अकाउंट हटाना है, तो देखिए एम आई अकाउंट के लिए कोड है, तो ये एम आई अकाउंट आपको यहाँ पे क्या कर लेना है, कर लेना है कॉपी। हम यहाँ पे कर लेते हैं कॉपी और हमें जाना है अपने फ्लैश टूल में और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देना है। तो सिंपली हम इसको यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। अब हमने जो सेकंड वाला है उसे भी कर लेना है कॉपी और यहाँ पे कर देना है पेस्ट।
ये हमें कर देना है पेस्ट। ये हमने कर दिया है प्रॉपर पेस्ट फ्रेंड। अब आपको कुछ भी नहीं करना है, सिंपल अब आपको स्टार्ट बटन पे क्लिक कर देना है, क्योंकि हमारा ड्राइवर कंप्लीट हो चुका है, सारा चीज हमारा प्रोसेस कंप्लीट में ओके है। अब हमें क्या करना है, बस स्टार्ट बटन को क्लिक कर देना है और चुटकी में जो हमारा Asia Telecom पढ़ाया जाता है, चुटकी में एफआरपी, आपका एफआरपी हो, एम आई अकाउंट हो, ये बाईपास आपको अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो चलिए देखते हैं कि हटता है कि नहीं हटता है। तो हम सिंपली कर देते हैं फ्रेंड स्टार्ट, और जैसे आप स्टार्ट बटन पे क्लिक कर दिए, देखिए डीए हमारा ये चालू हो गया है और कुछ ही सेकंड में फ्रेंड हमारा ये जॉब डन फॉर्मेट डन हो चुका है। अब हम इसको रिमूव करेंगे और चालू करके आपको दिखाएंगे कि हमारा एफ जो एम आई अकाउंट था वो रिमूव हुआ कि नहीं। ऐसे ही आपको एफआरपी हटाना है फ्रेंड, तो यहाँ पे जाना है और जो एफआरपी का कोड है आपको यहाँ पे एफआरपी का कोड डाल देना है और स्टार्ट बटन को सिंपली दबा देना है और आपका चुटकी में डन हो जाएगा। तो चलिए हम डाटा केबल को निकाल लेते हैं और बैटरी को एक बार निकाल करके फिर से हम ऑन करते हैं। तो ऑन करते हैं फ्रेंड, ये देखिए हम आपके सामने लाइव ही कर रहे हैं। ऑन करते हैं और ऑन करने के बाद देखते हैं फ्रेंड्स कि हमारा ये काम होता है कि नहीं होता है। तो अगर ये फ्रेंड आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए कि ये आपको ट्रिक कैसा लगा है, और अगर बिल्कुल बताइएगा, कमेंट करके बताइए, अच्छा लगा तो बताइएगा और ख़राब लगा तो भी बताइएगा ये ट्रिक। बेसिकली ये हमारे Asia Telecom स्टूडेंट बहुत जल्दी कैच कर पाएंगे, बाकी जो हमारे व्यूवर हैं वो भी बहुत जल्दी कैच कर पाएंगे। तो ये सारी चीज़ें मैं यहाँ पे लाइव, अभी ये थोड़ा सा बूटिंग में टाइम लगेगा फ्रेंड, तो हो सकता है मुझे वीडियो को थोड़ा सा स्किप करना पड़ जाए, बाकी मैं लाइव ही आपके साथ जुड़ा हुआ हूँ। तो सिंपली मैं फिर से जैसा कि हर वीडियो में उसका वो देता हूँ, हाईलाइट देता हूँ, वैसे भी इस वीडियो में हाईलाइट देने वाला हूँ क्या क्या आपको स्टेप बाय स्टेप करना है। तो जब सब ये बूट हो रहा है फ्रेंड, तब तक मैं क्या करता हूँ, हाईलाइट दे देता हूँ आपको कि जिससे आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आ जाए। तो फ्रेंड जैसा कि आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, सबसे पहले आपको यहाँ पे एमसीटी टूल को खोलना है। ये क्या करता है, ये इस जो ड्राइवर है इसको बाईपास करता है। तो देखिए बेसिकली हमारा ऑन भी हो चुका है, अब ये जस्ट ए सेकेंड लिख रहा है फ्रेंड, तो इसको हम फाइनली चालू करके देखेंगे। ये हमारा आ चुका है। आपको क्रॉस में मैं दिखा रहा हूँ क्योंकि प्रॉपर अगर मैं ऐसा कर दूंगा तो आपको दिखाई नहीं देगा। तो चलिए मैं यहाँ पे नेक्स्ट करता हूँ। तो बेसिकली जैसे आप स्क्रीन को ऑन करते हैं तभी आपका एम आई अकाउंट लग जाता है। तो अभी यहाँ पे कोई भी स्क्रीन में एम आई अकाउंट नहीं लगा लगा है, हमारा ये जॉब डन हो चुका है फ्रेंड्स। तो हम इसे कर लेते हैं नेक्स्ट। ये प्रॉपर आपको ऑन करके मैं दिखा देता हूँ। नेक्स्ट कर लेते हैं, इसको भी नेक्स्ट कर लेते हैं। आपको मैं क्रॉस में इसलिए दिखा रहा हूँ कि आप क्रॉस में देख पा रहे होंगे, मैं इसीलिए कोई भी वीडियो फ़ोन से भी आपको दिखा देता, पर वो आपको लगता कि फेक है या कैसा है, इसीलिए मैंने वीडियो में लाइव आया और लाइव ही आपको करके दिखा रहा हूँ। तो फटाफट इसका मैं प्रोसेस कर लेता हूँ और नेक्स्ट थोड़ा सा वीडियो लंबी हो सकती है, पर जो हमारा काम था वो कुछ ही सेकंड का काम था। आप देख सकते हैं मैं हाईलाइट अभी कर दूंगा फ्रेंड्स कि क्या क्या आपको फाइनली फिर से करना है, और इसको स्टेप को अच्छे से समझ लीजिएगा।
और चलिए करते हैं जस्ट ए सेकेंड। आप यहाँ पे देख रहे होंगे जस्ट ए सेकेंड लिख रहा है। मैं आपको क्रॉस दिखा रहा हूँ। क्रॉस दिखाने की कोशिश, वजह मेरी ये है कि मैं इसको सीधा कर दूंगा तो आपको दिखाई नहीं देगा। बट अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा होगा फ्रेंड तो कमेंट करके जरूर बताइए और प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो मैं बहुत जल्द इस सिक्स ए के ऊपर फ्लैशिंग का भी वीडियो आपको देने वाला हूँ। इस सिक्स ए की मैं फ्लैशिंग इसी मेथड से करने वाला हूँ। जो ये ऑथ था क्रेडिट लेता था, कोई भी क्रेडिट नहीं लेगा। अभी मैं कुछ दिन के बाद आपको इसकी फ्लैशिंग भी देने वाला हूँ विथ प्रूफ, आपके सामने ही लाइव करेंगे। कोई भी एरर आएगा, कुछ भी आएगा, हम उसको लाइव ही सोल्यूशन पे करेंगे। तो स्टेप कर देते हैं और यहाँ पे कर देते हैं नेक्स्ट। और बेसिकली आपको दिखाई दे रहा होगा फ्रेंड, अब ये चूज थीम का ऑप्शन आ गया, अब इसे कर देते हैं नेक्स्ट। अगर इसकी एफआरपी का वीडियो देखना है, अगर आपने एफआरपी का वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन में जाइए और यहाँ पे आपको एफआरपी का वीडियो देखने को मिल जाएगा। बाईपास विदाउट डोंगल, किसी भी डोंगल नहीं लगेगा आपको, कोई भी डोंगल, कोई भी पीसी भी नहीं लगेगा। आप बेसिकली तरीके से उसको बाईपास बहुत ही ईजी तरीके से आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो मैं वीडियो में आप साथ में बने रहें। जब इतना आपने बना हुआ है तो थोड़ा सा वीडियो में और बने रहे। फाइनली देख लेते हैं फाइनल लुक कि हमारा काम करता है कि नहीं करता है फ्रेंड। तो इस वीडियो को लास्ट तक आपने देखा तो थोड़ा सा और देख लीजिए कि ये प्रैक्टिकल होता है। जितना टाइम इसमें मुझे चालू करने में लगा है उतना टाइम मुझे बाईपास करने में नहीं लगा। आपने देखा कि बाईपास करने में बस चंद सेकेंड में ये हमारा बाईपास हो गया फ्रेंड, कोई भी एरर नहीं आया। तो मैं इसकी आपको बाईपास वो बता देता हूँ हाईलाइट की फटाक से आपको इस टूल को ओपन करना है। इस टूल को खोलने के बाद आपका जो रिपोर्ट है स्टेबल कर लेना है। स्टेबल करने के बाद आपको डिवाइस मैनेजर हमेशा खोल के पैरेलल में रखना है। उसके बाद आपको क्या करना है फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे फाइल दिखा देता हूँ आपको। ये हमारी सिक्स ए की फाइल है जिसमें स्कैटर फाइल है और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये टूल है। इस टूल में फ्रेंड्स डीए फाइल है, जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें डीए कस्टमाइज डीए फाइल है और इसमें ऑथ फाइल भी है। इसमें ऑथ फाइल और डीए फाइल दोनों ही है। तो बेसिकली फिर हम यहाँ पे टूल को खोलते हैं और टूल को खोलने के बाद हम जाते हैं यहाँ पे डाउनलोड पे और यहाँ पे पहले हमें देना है इसका डीए फाइल, जैसा कि आप देख सकते हैं। फिर उसको आपको देना है यहाँ पे स्कैटर फाइल, जैसा कि आप ये देख सकते हैं। उसके बाद आपको देना है यहाँ पे इसका ऑथ फाइल। ऑथ फाइल आपको तीनों को फिल कर देना है। फिल करने के बाद आपको जाना है फॉर्मेट में, फिर आपको करना है मैनुअली, फिर यहाँ पे करना है फ्रेंड्स आपको डबल क्लिक और वहाँ पे जो कोड है आपको कोड को पेस्ट कर देना है। दोनों पेस्ट को आपको कोड को कर देना है, जैसा कि ये आप देख सकते हैं। ये एम आई अकाउंट के लिए बेसिकली फ्रेंड। आप यहाँ पे देख सकते हैं एफ आर पी के लिए भी यहाँ पे ये हमारा दिया गया है कोड, ये देख सकते हैं बेसिकली। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। फाइनली ये हमारा जस्ट ए सेकेंड लिख रहा है, जस्ट ए सेकेंड। मैंने कोई भी वीडियो स्किप नहीं किया है फ्रेंड्स, ये हमारा जॉब डन हो चुका है। ये थोड़ी सी लंबी वीडियो बस इंट्रो में हो गया, क्योंकि मैं इसको एडिट करता या फॉरवर्ड करता तो आपको शायद समझ में नहीं आता या कुछ फेक लगता या फिर ऐसा कुछ लगता फ्रेंड। बट मैंने कोई भी स्किप नहीं किया, मैंने सोचा वीडियो थोड़ी सी बड़ी है बट कोई बात नहीं है। आप इसे फाइनली देख सकते हैं, ये हमारा unlock M I account bypass हो चुका है। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.